Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं सुजाता और आप देख रहे हैं मोमीज़ डायरी हिंदी। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने बच्चों को कलर कैसे सिखा सकते हैं। खेल खेल में उनको colour ke naam याद कराना, उनके कलर की पहचान कराना आप कैसे सिखा सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले बस छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखना, एंड तक देखना, कट करके मत देखना, क्योंकि अगर सीखो तो पूरा सीखो। सबसे पहली बात ये आती है कि हम किस एज में अपने बच्चों को कलर सिखाना शुरू कर सकते हैं। तो देखिए, आप एक साल में भी सिखा सकते हैं, डेढ़ साल में भी सिखा सकते हैं। ये एज पे डिपेंड नहीं करता है, ये दो बातों पे डिपेंड करता है। पहली, आपका बच्चा आपकी बात को अच्छे से समझने लग गया है और रिस्पॉन्ड करने लग गया है। फॉर एग्जांपल, अगर आप अपने बच्चे को कहते हैं कि बेटा ये टॉयज़ यहाँ से उठा के अलमीरा में रखो, तो आपका बच्चा उस बात को समझ गया है, रिस्पॉन्ड कर रहा है, उनको उठाना शुरू कर दिया है। दूसरी बात, आपका बच्चा थोड़े बहुत वर्ड्स बोलने लग गया है, मम्मा, पापा, दादा, दादी, खाना, पानी, इस टाइप से बेसिक वर्ड्स अगर वो बोलने लग गया है तो समझ लीजिए कि आप अपने बच्चे को अब कलर सिखाना शुरू कर सकते हैं। तो जब आप उसको कलर सिखाना शुरू करेंगे तो सबसे पहली बात, आप बुक्स से स्टार्ट नहीं करेंगे। शुरू में हमें उसको खेल खेल में कलर सिखाने हैं, गेम्स के थ्रू कलर सिखाने हैं। कलर सिखाने का पूरा प्रोसेस एक एंटरटेनमेंट होना चाहिए, उसको उसमें मज़ा आना चाहिए। उसको ऐसे प्रॉपरली बुक दे के बिठा के नहीं पढ़ाना है कि ये रेड है, ये ब्लू है। तो उसको जितना मज़ा आएगा उतना अच्छे से वो और उतना जल्दी ही वो सीखेगा। दूसरा, जब आप कलर सिखाना शुरू करेंगे तो आप उसको शेड्स में मत घुसाइए, ये बेबी पिंक है, ये रेड है, ये ब्लड रेड है, इस टाइप से उसको शेड्स में नहीं घुसाना है। हमें बेसिक कलर से स्टार्ट करना है, red, blue, green, yellow, white, black और उसके बाद पर्पल एंड पिंक। तो ये कलर हमें शुरू में स्टार्ट करने हैं। तो मान लीजिए आज से आप अपने बच्चे को कलर सिखाना शुरू कर रहे हैं, तो आप कैसे शुरू करेंगे? अपने बच्चे के टॉयज़ उसके पास रख दीजिए, कलरफुल टॉयज़, और उसमें से उसको कोई भी एक टॉय उठाने को बोलिए कि बेटा इसमें से अपना एक कोई भी फेवरेट टॉय मुझे उठा के दो। मान लीजिए उसने रेड कलर का टॉय उठा के आपको दिया तो आपको रेड कलर से ही शुरू करना है। अगर उसने ग्रीन कलर का उठा के दिया तो आपको ग्रीन कलर से शुरू करना है। तो मान लीजिए उसने आपको रेड कलर का टॉय दिया है तो आप उसको बताइए कि बेटा आपको पता है ये कौन सा कलर है, ये है रेड कलर। चलो अब हम इन टॉयज़ में से सारे रेड कलर के टॉयज़ को अलग करते हैं। चलो मेरी हेल्प करो, हम सारे रेड कलर के टॉयज़ को अलग निकालेंगे। उसके बाद आप एक एक करके जितने भी रेड कलर के टॉयज़ हैं उनको उनमें से निकालिए और अलग रखते जाइए और अपने बच्चे को इसमें इन्वॉल्व कीजिए, उसको बोलिए कि आओ मेरी हेल्प करो। फिर अपने बच्चे के साथ मिलके रेड कलर के टॉयज़ उठाइए और हर टॉय के साथ उसको बताइए कि देखो ये मिल गया एक और रेड कलर का टॉय, ये देखो एक और रेड कलर का टॉय। इस टाइप से सारे रेड कलर के टॉयज़ अलग कर दीजिए ताकि उसके दिमाग में क्लियर हो जाए कि रेड कलर ये होता है।
उसके बाद सिर्फ आपको टॉयज़ पे ही फिक्स नहीं रहना है, घर में जितनी भी रेड कलर की चीज़ें हैं उसको सब बताते रहना है पूरा दिन। जैसे मान लीजिए किसी ने रेड कलर की ड्रेस पहनी है तो आप बताइए कि देखो आज पापा ने या मम्मा ने या दादी ने रेड कलर की ड्रेस पहनी है। हो सके तो उस दिन अपने बच्चे को भी आप रेड कलर की ड्रेस पहना दीजिए और बताइए अरे आज तो तुमने भी रेड कलर की ड्रेस पहनी है।
और आपके घर में और या घर
कोई भी जो भी रेड कलर की चीज़ें हैं बच्चे को बताइए कि चलो हम अपने पूरे घर में रेड कलर की चीज़ें ढूंढते हैं। फिर आप अपने बच्चे को बताते जाइए देखो ये भी एक रेड कलर की चीज़ मिल गई, मम्मा को एक और रेड कलर की चीज़ मिल गई। फिर जैसे आप सब्जी बनाते हैं तब आप टमाटर यूज़ करते हैं तो उस टाइम पे भी अपने बच्चे को बता दीजिए देखो मम्मा ने ये टमाटर उठाया है, इसका कलर कैसा है, रेड। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल देके अपने बच्चे को समझाएंगे तो वो बहुत जल्दी सीख जाएगा। सिर्फ एक कलर इमेज पे फिक्स हो जाएंगे कि देखो ये रेड कलर होता है, इसको याद कर लो। ऐसे बच्चा नहीं सीखता है, जितना एग्जाम्पल आप उसको देंगे उतना ही जल्दी वो सीख जाएगा। बच्चा एक दिन में भी सीख सकता है, दो दिन में भी, तीन दिन में भी, मैक्सिमम तीन दिन में वो एक कलर में एक्सपर्ट हो जाएगा। डिपेंड करता है कि आप उसको कितना अच्छे से समझा रहे हैं। ये बच्चे के सीखने पे नहीं, आपके सिखाने पे डिपेंड करता है कि वो कितना जल्दी सीख रहा है। उसके सीखने को एक फ़न बनाना है, उसको मज़ा आना चाहिए ऐसे उसको। और जब आप उसको कलर सिखाना शुरू करेंगे तो शुरू में कोशिश कीजिएगा एक कलर से शुरू करें या ज़्यादा से ज़्यादा दो कलर, एकदम से सारे कलर सिखाना शुरू ना करें, दो कलर से शुरू करें मैक्सिमम, नहीं तो एक से शुरू करेंगे तो बेस्ट है, उतना ही जल्दी वो सीखेगा जितने कम कलर आप उसको इंट्रोड्यूस करेंगे। पहले आपने रेड कलर से शुरू किया, दो दिन या तीन दिन या चार दिन, ज़्यादा से ज़्यादा एक हफ़्ता मान लीजिए, एक हफ़्ते में आपका बच्चा उसमें एक्सपर्ट हो गया, आपको पता चल जाएगा कि अब वो एक्सपर्ट हो गया है। उसके बाद रेड कलर तो रखिए ही रखिए, उसके साथ एक और इंट्रोड्यूस उसको करवा दीजिए, वो हो जाएगा ग्रीन। तो रेड भी पूछते रहना है और ग्रीन उसको बताते रहना है। फिर जब वो दोनों में एक्सपर्ट हो जाएगा, फिर उसके बाद तीसरा कलर उसको इंट्रोड्यूस कर दीजिए। ये दोनों पूछते रहना है और ये थर्ड वाला उसको बताते रहना है। इस टाइप से आपका बच्चा बहुत ईजीली सीख जाएगा, बहुत अच्छे से सीख जाएगा और गेम के थ्रू जब वो सीखेगा तो वो उसको भूलेगा नहीं, वो हमेशा उसको अच्छे से याद रहेंगे। आप अपने बच्चे के साथ कलर मैचिंग गेम्स भी खेल सकते हैं कि आप बहुत सारे कलर के फ्लैश कार्ड्स या टॉयज़ रख लीजिए और बच्चे को बोलिए कि चलो हम इसमें से रेड कलर को मैच करते हैं, रेड कलर के सारे टॉयज़ या सारे फ्लैश कार्ड्स या सारे कपड़े, रेड कलर के कपड़े, बहुत सारे कलर के कपड़े रख लीजिए कि चलो रेड कलर के सारे कपड़े अलग करते हैं। तो बच्चा जो है उसमें पार्टिसिपेट करेगा। एक रेड कलर की चीज़ आप ले लीजिए, एक रेड कलर की चीज़ अपने बच्चे को दे दीजिए और फिर उसके साथ कॉम्पीट करिए कि चलो कौन सबसे ज़्यादा, कौन सबसे जल्दी ढूंढेगा। तो इससे आपका बच्चा जो है उसमें और ज़्यादा इंटरेस्ट लेगा और ढूंढने की कोशिश करेगा। जब भी वो गलत कलर उठाए उसकी हेल्प कीजिए कि नहीं ये तुमने गलत उठाया है, ये होता है रेड। तो उसको बताते रहिए और सिखाते रहिए।
गेम के थ्रू, एग्जाम्पल्स के थ्रू। अगर आपका बच्चा दो साल से बड़ा हो गया है तो आपने उसको टीवी भी इंट्रोड्यूस कर दिया होगा, वो टीवी देखना शुरू कर चुका होगा थोड़ा बहुत। तो टीवी में बेफालतू के कार्टून दिखाने से अच्छा है उसको कुछ सीखने वाली चीज़ें दिखाएं। तो आप उसको कलर लर्निंग वीडियोस दिखाएं, बहुत जल्दी सीख जाएगा। Colours के जो राइम्स आते हैं वो उसको दिखाएं, Colours के राइम्स आप याद कर लें वो और भी अच्छा है। तो जब आप उसको गेम्स के थ्रू सिखाते हैं उस टाइम पे आप कलर वाले राइम्स गाएँ तो बच्चे को और भी मज़ा आता है। तो इस टाइप से आप डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ से, गेम्स के थ्रू, अपने घर में सारी कलरफुल चीज़ों को यूज़ करके अपने बच्चे को बहुत आसानी से और बहुत इजीली कलर सिखा सकते हैं। बस बच्चे को प्यार से सिखाना है, उस पर प्रेशर मत डालिए कि सीख क्यों नहीं रहे हो, मैं कितनी बार बता चुकी हूँ फिर भी तुम्हें समझ में क्यों नहीं आता। गुस्सा करेंगे, इरिटेट होंगे तो बच्चा उसमें इंटरेस्ट लेना बंद कर देगा और जब इंटरेस्ट नहीं लेगा तो सीखेगा भी नहीं। तो जब बच्चे का मूड हो सीखने का उस टाइम सिखाइए और अच्छे से सिखाइए, बताते रहिए, बताते रहिए, पूछते भी रहिए पर साथ साथ उसको बताते भी रहिए। पहले पूछना है, नहीं बता पाता बच्चा तो फिर आपको उसको बताना है, फिर पूछिए फिर बताइए, तो बहुत आसानी से, बहुत अच्छे से, बहुत जल्दी बच्चा सीख जाएगा। आप कितना अच्छे से सिखाते हैं इसी पे डिपेंड करता है बच्चे का सीखना। और जब आप अपने बच्चे को सारे कलर सिखा चुके हैं उसके बाद आप उसके लिए books ला सकते हैं, कलरिंग वाली books या फिर कलर सीखने के लिए जो books आती हैं वो। उसके बाद आप उसको books के थ्रू वो कलर हमेशा रिमाइंड कराते रहिए ताकि वो उनको भूले ना, उनको याद करता रहे, क्योंकि आपने बेसिक उसको इंट्रोड्यूस करा दिया है, उसको पता चल गया है। अब उन books के थ्रू वो उनको रोज़ देखता रहेगा, पढ़ता रहेगा, तो वो उसको हमेशा याद रहेंगे। स्टार्ट बुक से नहीं करना है, स्टार्ट आपको उसके टॉयज से, घर की चीज़ों से, जनरल गेम्स के थ्रू ही आपको स्टार्ट करना है। जब एक बार सब इंट्रोड्यूस हो जाएगा, सब उसको याद हो जाएगा, उसके बाद आपको books पे जाना है। पेंटिंग के थ्रू, कलरिंग के थ्रू, इनके थ्रू अपने बच्चे को सिखाइए, बहुत अच्छे से आपका बच्चा सीख जाएगा। तो उम्मीद है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा, इससे आपकी कुछ हेल्प ज़रूर हुई होगी। और अगर आप किसी और टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं उस टॉपिक पे वीडियो ज़रूर बनाऊंगी अगर मुझे उसका नॉलेज होगा तो। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करना ताकि मेरी सारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और इस वीडियो को जितना हो सके उतने पेरेंट्स के साथ शेयर ज़रूर करना। तो मिलती हूँ आपको एक और नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुश रहें, अपने बच्चों का ध्यान रखें। नमस्कार।